हेलो गाइस, मैं pardeep sharma आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज है 31 मई 2020 और आज हम बात करेंगे 31 मई के जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हैं और उनसे रिलेटेड इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो बने रहे वीडियो के अंत तक और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि एवरेस्ट दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रत्येक वर्ष 29 मई को। कब? तो 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है। इसी दिन 29 मई को नेपाल के, आपको पता होना चाहिए, नेपाल के तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी ने एवरेस्ट पर पहली बार चढ़ाई की थी। अब क्वेश्चन बनता है कि कौन से सन में की थी, तो मैं आपको बता देता हूँ, पहली बार 1953 में, 29 मई 1953 को इस दिन नेपाल के तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी ने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी। अब बात करते हैं इसकी शुरुआत कब से हुई है, तो 2008 से। 2008 में एडमंड हिलेरी की मृत्यु हो गई थी और नेपाल ने तब से 29 मई को प्रत्येक वर्ष से अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाने का निर्णय लिया। तब से प्रत्येक वर्ष 2008 से लेके अब तक प्रत्येक वर्ष 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है। तो आपको पता लग ही गया होगा। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि जो मैं क्वेश्चन आपको बताता हूं उन्हें अपनी कॉपी में नोट कर लिया करो। अब आप मुझे मई महीने के सभी के सभी जितने भी महत्वपूर्ण दिन हैं सभी के सभी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और वीडियो में कमेंट करके मुझे मई के इम्पोर्टेंट डेज के बारे में कमेंट करके बताइए। अगर आपने मेरी मई मंथ की इम्पोर्टेंट डेज की वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरी वह वीडियो भी देख सकते हैं। मैंने उसमें मई महीने के इम्पोर्टेंट डेज कवर किए हुए हैं, तो आप वहां से मई के इम्पोर्टेंट डेज देख सकते हैं सभी के सभी। ओके, अब बात करते हैं हमारा हार्पर कॉलिंस द्वारा प्रकाशित the millennium book of prophecy में पिछले हजार वर्षों के 100 महान ज्योतिषियों में शामिल थे। इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। इनका क्या नाम है? तो हमें नाम बताना है कि हार्पर कॉलिंस द्वारा प्रकाशित the millennium book of prophecy में भी इनका नाम था, तो उनका क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बेजान दारूवाला। तो यहाँ पर आप इनकी फोटो भी देख सकते हो। यह एक भारतीय लेखक और एक ज्योतिषी थे जिनका 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो आपको पता होना चाहिए यह एक भारतीय लेखक और ज्योतिषी थे।
जिनका 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। और इनका संबंध कहाँ से था? तो यह अहमदाबाद से थे, तो आपको पता होना चाहिए इसके बारे में भी। अब बात करते हैं इनके बारे में। अब इनका जन्म 11 जुलाई 1931 को एक पारसी परिवार में अहमदाबाद में हुआ था। तो यह एक पारसी से संबंध रखते हैं और इनका जन्म कब हुआ था? तो 11 जुलाई 1931 को इनका जन्म हुआ था और यह एक भारतीय लेखक भी हैं। तो अब बात करते हैं इनके बारे में। तो यह राजनीति, क्रिकेट और फिल्म उद्योग या फिल्मी सितारों से संबंधित भविष्यवाणी करने के लिए मशहूर थे। इनकी भविष्यवाणी में मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी और हमारे पीएम नरेंद्र मोदी की जीत शामिल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इनकी फोटो बेजान दारूवाले की। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि छत्तीसगढ़ के पहले सीएम का क्या नाम है, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अजीत जोगी। तो अजीत जोगी छत्तीसगढ़ के पहले सीएम है, इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। तो आप मुझे सारे के सारे मई मंथ में जितने भी इंपॉर्टेंट शख्स की मृत्यु हुई है, आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइए उनके नाम। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कहाँ पर मिसाइल पार्क अग्निप्रस्थ की आधारशिला रखी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर है आईएनएस कलिंग में। तो आईएनएस कलिंग में मिसाइल पार्क अग्निप्रस्थ की आधारशिला रखी गई है। तो क्वेश्चन बनता है यह किस राज्य में है? तो आईएनएस कलिंग आंध्र प्रदेश राज्य में है, आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। अब इसको बनाने का उद्देश्य यह है कि जो भी अधिकारी आईएनएस कलिंग में था या फिर नाविक या फिर सहायक कर्मचारी जो कि आईएनएस कलिंग से है, तो यह उन्हें समर्पित है। तो यह पार्क किन्हें समर्पित है? तो जो भी अधिकारी, नाविक या सहायक कर्मचारी आईएनएस कलिंग से है, तो मैं आपको बता देता हूँ 1981 से जो भी अधिकारी इससे संबंधित था तो उनके लिए इस पार्क की स्थापना की गई है। अब आपको इसके साथ साथ याद रखना है कि इन्हें 2018-19 के 2018 और 19 के आईएनएस कलिंग के प्रतिष्ठित यूनिट प्रशिक्षित पर्थ का पुरस्कार भी दिया गया है किसे? आईएनएस कलिंग को। तो आपको ये बात याद रखनी है। और इसमें दो मेगावाट का, दो मेगावाट का एक फोटोवोल्टाइक प्लांट भी स्थापित किया गया है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखना है, दो मेगावाट का एक फोटोवोल्टाइक प्लांट भी स्थापित किया गया है। कहाँ पर? आईएनएस कलिंग में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आईएनएस कलिंग। अब डिफेंस से जुड़ी जानकारी देख लेते हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि वायुसेना के एक स्क्वाड्रन जिसका नाम 18 स्क्वाड्रन है, मैंने आपको वीडियो में बताया था 18 स्क्वाड्रन या फिर इसे फ्लाइंग बुलेट्स बोला जाता है, इसमें Tejas M K zero one F O C शामिल किया गया है, आपको याद रखना है। और सेना कमांडरों का सम्मेलन अभी हाल ही में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। और भारतीय नौसेना ने अभी एक ऑपरेशन समुद्र सेतु सी ब्रिज लॉन्च किया है, जिसमें कोविड 19 महामारी के कारण से जो भारतीय फंसे हुए हैं विदेशों में, उन्हें लाने के लिए यह भारतीय नौसेना के द्वारा शुरू किया गया था। अब भारतीय नौसेना ने एक एलसीयू एक एलसीयू युद्धपोत शामिल कर लिया है, जिसका नाम है I N L C U L fifty seven. तो एलसीयू की फुल फॉर्म क्या है? Landing craft utility. Indian navy ने एलसीयू को शामिल करा है युद्धपोत को। तो कहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा? पोर्ट ब्लेयर में। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, इस युद्धपोत को कहाँ पर शामिल किया गया है, तो पोर्ट ब्लेयर में इसे शामिल किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कुशल श्रमिकों के लिए एक रोजगार सेतु योजना की शुरुआत की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश सरकार ने। तो मध्य प्रदेश सरकार ने कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना की शुरुआत की है। तो एमपी के सीएम ने शिवराज सिंह चौहान, तो एमपी के सीएम का क्या नाम है? शिवराज सिंह चौहान ने इस योजना को शुरू करने की घोषणा की है। यह योजना कोविड 19 महामारी के कारण से जो कि राज्य में जितने भी कुशल श्रमिक हैं उन्हें वापस बुलाया जाए और उन्हें रोजगार प्रदान किया जाए, इसमें मदद करेगा। तो रोजगार सेतु योजना का शुभारंभ किसने किया है? मध्य प्रदेश सरकार के सीएम, वहाँ के सीएम ने, शिवराज सिंह चौहान ने। अब इसकी कुछ शर्तें हैं, जैसे कि वह एमपी का स्थायी निवासी होना चाहिए, उसके पास एक आई कार्ड होना चाहिए और ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट कौन सी है? तो 3 जून 2020 इसकी लास्ट डेट है। इससे पहले पहले श्रमिकों को आवेदन करना होगा। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश के बारे में कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जहां से क्वेश्चन बन सकता है। मध्य प्रदेश भारत का पहला राज्य बन गया है देश का अपने स्कूल के बच्चों को घरों पर ही मिड डे मील पहुंचाने वाला। और एमपी ने एक योजना शुरू करी थी, आपको ध्यान रखना है उस योजना का नाम क्या है? एफआईआर आपके द्वार। तो एफआईआर आपके द्वार योजना का शुभारंभ किसने किया है? तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा इस योजना को शुरू किया गया है। और अभी हाल ही में एमपी सरकार ने, मध्य प्रदेश सरकार ने एक चरण पादुका अभियान भी चलाया है। तो चरण पादुका अभियान किसके द्वारा चलाया गया है? एमपी गवर्नमेंट के द्वारा। किनके लिए? माइग्रेंट्स वर्कर के लिए यह अभियान चलाया गया है। उन्हें यह चप्पल प्रदान करेंगे। जितने भी माइग्रेंट्स वहाँ के श्रमिक हैं उन्हें इस अभियान के द्वारा चप्पल प्रदान की जाएगी। और दीदी व्हीकल सर्विस, दीदी व्हीकल सर्विस किसके द्वारा चलाई गई है? तो ये भी बात आपको याद रखनी है, दीदी व्हीकल सर्विस मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई है। तो इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मध्य प्रदेश से याद रखना है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एसआईए के महानिदेशक का क्या नाम है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वाडा ने किरणजीत कौर पर कितने साल का बैन लगाया? तो यहाँ पर आप इनकी फोटो देख सकते हो किरणजीत कौर की। तो इन पर वाडा ने कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो यह भारतीय लॉन्ग डिस्टेंस रनर है जिनका नाम किरणजीत कौर है। इन्हें एक प्रतिबंधित पदार्थ के सेवन के कारण से वाडा ने इन्हें चार साल के लिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इन्हें चार साल के लिए प्रतिबंध कर दिया है। किसने? वाडा ने। आपको पता होना चाहिए वाडा की फुल फॉर्म क्या है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। किसने? वाडा ने। तो वाडा की स्थापना कब की गई थी? तो वाडा की स्थापना 1999 में की गई थी। कब? 10 नवंबर 1999 में वाडा की स्थापना की गई थी। और वाडा का अध्यक्ष का क्या नाम है? Sir Craig Reed. तो मैं यहाँ पर उनका नाम लिख देता हूँ, सर क्रेग रीड वाडा के अध्यक्ष है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो वाडा का हेडक्वार्टर है हमारे कनाडा मॉन्ट्रियल में, आपको पता होना चाहिए। तो अब इन्हें क्यों प्रतिबंध किया गया है? इन्होंने एक प्रतिबंधित पदार्थ का सेवन किया था जिसका नाम है एनबोसोर्म। तो इस पदार्थ के सेवन के कारण से इन्हें चार साल के लिए प्रतिबंध कर दिया गया है वाडा के द्वारा। अब यह प्रतिबंध इन पे कब से लागू होगा? तो ये बात भी आपको पता होनी चाहिए, पंद्रह दिसंबर 2019 से इन पर यह प्रतिबंध लगाया गया है, क्योंकि इसी दिन इनका सैंपल लिया गया था। अब बात करते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जहां से क्वेश्चन बन सकता है खेल खेल से, जैसे कि अभी हाल ही में नाडा ने नाडा ने भारतीय पावर लिफ्टर सविता कुमारी और अंकित सिसोदिया को अंतिम रूप से निलंबित कर दिया गया है। तो वाडा की फुल फॉर्म क्या होती है? वाडा की फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी और नाडा की फुल फॉर्म होती है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो नाडा की स्थापना 2005 में की गई थी, ये बात आपको पता होनी चाहिए। और इसके सीईओ का क्या नाम है? तो नवीन अग्रवाल नाडा के सीईओ है। और अभी हाल ही में श्रीलंका के एक तेज गेंदबाज, उनका नाम है शिहान मधुशंका, तो आपको पता होना चाहिए इन्हें हेरोइन के आरोप में निलंबित कर दिया गया है, ये बात भी आपको पता होना चाहिए। और भारतीय मुक्केबाज अखिल कुमार, अखिल कुमार को नाडा के नाडा के एक डिसिप्लिनरी पैनल में फिर से शामिल किया गया है। उनका क्या नाम है? अखिल कुमार को। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। यहाँ से अक्सर एग्जाम्स में क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं क्योंकि ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं हमारे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस ए आई के महानिदेशक का क्या नाम है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर है संदीप प्रधान, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब यह क्वेश्चन मैंने क्यों पूछा? तो अभी हाल ही में एस ए आई के महानिदेशक को दो साल के लिए इन्हें फिर से इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। तो इनका नाम क्या है? संदीप प्रधान। तो संदीप प्रधान का कार्यकाल दो साल के लिए फिर से बढ़ा दिया गया है। ये एस ए आई के महानिदेशक है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो एस ए आई की फुल फॉर्म क्या है? ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो एस ए आई की फुल फॉर्म है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया।
अब कई बार इसके यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इसकी स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर आपको पता ही होगा, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अब बात करते हैं यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की। मनु साहनी, मनु साहनी आईसीसी के सीईओ हैं, तो आपको पता होना चाहिए मनु साहनी आईसीसी के सीईओ हैं। और मैंने अभी आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था अखिल कुमार को, अखिल कुमार को नाडा के, नाडा के डिसिप्लिनरी पैनल में फिर से शामिल किया गया है। यह भारतीय मुक्केबाज है, तो यह भारतीय एक मुक्केबाज खिलाड़ी हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, यह एक फेमस मुक्केबाज है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिगो के नए स्वतंत्र निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो आपको उनका नाम बताना है। तो इंडिगो के नए स्वतंत्र निदेशक का नाम है वेंकट रमनी सुमंत्रन, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ए इसका राइट आंसर है। तो वेंकट रमनी को एयरलाइंस कंपनी इंडिगो का स्वतंत्र निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। इन्हें अगले पाँच साल के लिए नियुक्त किया गया है। ये बात भी आपको नोट कर लेनी है अपने कॉपी में, ठीक है। तो वर्तमान में यह है, और मैं आपको बता देता हूँ, यह वर्तमान में है चेन्नई में एक स्थित सेलेरिस, सेलेरिस टेक्नोलॉजी के अध्यक्ष और एमडी हैं। तो यह वर्तमान में किसके, चेन्नई में एक स्थित कंपनी है सेलेरिस टेक्नोलॉजी, उसके एमडी और अध्यक्ष भी हैं। कौन? वेंकट रमनी सुमंत्रन। और इन्हें इंडिगो का नया स्वतंत्र निदेशक बनाया गया है अगले पाँच साल के लिए। अब इंडिगो के बारे में बात कर लेते हैं। इंडिगो की स्थापना 2006 में की गई थी। कब? 2006 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है। अब कुछ और अपॉइंटमेंट यहाँ पर देख लेते हैं जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो ईमान इज्जत, तो ईमान इज्जत को केप जिमनी का, केप जिमनी का नया सीईओ बनाया गया है, आपको पता होना चाहिए किन्हें, ईमान इज्जत को। और अभी हाल ही में कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि थियरी डेलापोर्ट को विप्रो के, तो विप्रो का नया सीईओ और एमडी किन्हें बनाया गया है, तो आपको पता होना चाहिए थियरी डेलापोर्ट को विप्रो का सीईओ और एमडी बनाया गया है। और नरेंद्र बत्रा को आईओसी ने, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने, आईओसी ने नरेंद्र बत्रा को ओलंपिक चैनल कमीशन का सदस्य नियुक्त किया है। किसने? आईओसी ने। किन्हें? नरेंद्र बत्रा को। तो नरेंद्र बत्रा आईओए के अध्यक्ष भी है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र बत्रा। और यह इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के भी अध्यक्ष है, ये भी आपको पता होना चाहिए। कौन? Narendra Batra international hockey federation के भी अध्यक्ष हैं, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए।
अब बात करते हैं एनडीबी के अगले अध्यक्ष किन्हें नियुक्त किया गया है, तो मार्कोस ट्राइजो को एनडीबी के अगले अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। नाइजर में भारत के अगले राजदूत होंगे पीके नायर, ये भी बात आपको पता होनी चाहिए, पीके नायर नाइजर में भारत के अगले राजदूत होंगे। जाह्नवी फुकन को, जाह्नवी फुकन को एफएलओ का, एफएलओ का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है। तो एफएलओ की फुल फॉर्म क्या है? फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन, किन्हें? जाह्नवी फुकन को। और अब्बास झा, अब्बास झा को जलवायु परिवर्तन का प्रैक्टिस मैनेजर बनाया गया है, किसके द्वारा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो ये चीज भी आपको पता होना चाहिए, अब्बास झा को वर्ल्ड बैंक के द्वारा जलवायु परिवर्तन के लिए प्रैक्टिस मैनेजर नियुक्त किया गया है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश ने ब्रिक्स के टैक्स पर अधिकारियों के प्रमुखों की बैठक की मेजबानी की? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रूस। तो सी इसका सही उत्तर है। तो रूस ने ब्रिक्स के टैक्स पर अधिकारियों के प्रमुखों की बैठक की मेजबानी की है। इसका आयोजन कहाँ पर होना था? तो मैं आपको बता देता हूँ, आपको याद रखना है इसका आयोजन मॉस्को में किया जाना था, पर कहाँ हुआ? कहीं नहीं हुआ। तो सिर्फ वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा इसका आयोजन की गई है। और इसकी बैठक की मेजबानी किसने करी है? तो आपको राइट आंसर हो जाएगा इसका रूस ने। तो इसमें भारत का प्रतिनिधित्व, यहाँ से क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया, तो आपको बताना होगा उसका राइट आंसर। तो मैं आपको उसका नाम बता देता हूँ, फाइनेंस सेक्रेटरी वित्त सचिव अजय भूषण पांडे ने भारत का प्रतिनिधित्व किया। किसने? अजय भूषण पांडे। तो आपको पता होना चाहिए इनका नाम, तो अजय भूषण पांडे को। अब ब्रिक्स के यहाँ पे बात कर लेते हैं। ब्रिक्स की फुल फॉर्म क्या है? ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। और इसकी स्थापना किसने करी थी? तो ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना ने इसकी स्थापना की थी। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो आप मुझे सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इसकी स्थापना कौन से सन में की गई थी और साउथ अफ्रीका को इसमें कब जोड़ा गया था। ठीक है, आप मुझे सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अब आपको एक चीज़ याद रखनी है कि ब्रिक्स का, ब्रिक्स का बारहवां सम्मेलन, बारहवां सम्मेलन अभी 2020 में आयोजित किया जाएगा। ये चीज़ भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि ब्रिक्स का बारहवां सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं रूस के बारे में। तो रूस से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। अभी, अभी हाल ही में रूस ने अपने पहले स्टेल्थ बॉम्बर विमान का निर्माण किया है। तो मैं नाम लिख देता हूँ, स्टेल्थ बॉम्बर विमान का निर्माण किसने किया है? तो रूस ने। इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो आपको याद रखना है पी ए के डी ए। तो इसके तहत इसका निर्माण किया गया है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? Perspective aviation complex for long range aviation. तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, perspective aviation complex for long range aviation के तहत स्टेल्थ बॉम्बर का निर्माण किया गया है। यह एक विमान है जिसका निर्माण रूस ने किया है।
अब एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, भारत रूस से K A two two six helicopter खरीदेगा। तो आपको ध्यान में रखना है कि भारत किस देश से K A two two six helicopter खरीदेगा, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रूस से। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। और आपके लिए आज का क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने प्रवासियों के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया? आपके ऑप्शन है पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड, हरियाणा। तो आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर बताना। ओके, तो आप सभी मुझे इसका कमेंट करके आंसर बताओगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।